Kangana Ranaut के बयान अक्सर किसी न किसी को चुभ जाते हैं, जिनमें से एक नाम Karan Johar का है। एक्ट्रेस करण पर आए दिन तंज कसती नजर आती है। bollywood में चल रहे nepotism पर कंगना आए दिन अपनी भड़ास निकालती है। इस मुद्दे पर जब जब कंगना बात करती है, वो Karan Johar को इसमें घसीट लेती है। कंगना करण को nepotism का किंग कहती है। उनका मानना है कि करण ने स्टार्स किड को लॉन्च करने का जिम्मा उठाया है। हाल ही में एक इंटरव्यू के दौरान जब कंगना से पूछा गया कि वो Karan Johar से पंगा क्यों लेती है, इस पर कंगना ने खुलकर अपनी राय पेश की। कंगना के मुताबिक वो किसी व्यक्ति की नहीं बल्कि एक सिस्टम के खिलाफ बोलती है। कंगना का मानना है कि Karan Johar कुछ लोगों को प्रिविलेज फील करवाते हैं, क्योंकि वो फिल्मी बैकग्राउंड से नहीं आती है तो उन्हें काफ़ी दिक्कतों का सामना करना पड़ा। उन्हें इंग्लिश बोलनी नहीं आती थी, उसका भी मजाक बनाया गया, उन्हें लोगों द्वारा सेकेंड क्लास का महसूस करवाया गया। वहीं कंगना ने bollywood में चल रहे बॉयकॉट ट्रेंड पर भी बात की। कंगना ने बॉयकॉट से होने वाले नुकसान पर कहा कि देश के लोगों की जनसंख्या काफ़ी है, तो ऐसे में इसका कोई बड़ा असर नहीं पड़ेगा। बता दें, Karan Johar ने कई स्टार किड्स को लॉन्च किया है, जिसके चलते कंगना आए दिन उन्हें आड़े हाथ लेती रहती है। कंगना का मानना है कि स्टार किड्स को बिना किसी मेहनत के आसानी से काम मिल जाता है।